Hello friends, welcome to my channel hashtag Farah. आप देख सकते हैं कि ये मेरा Inalsa का नया airfryer जो मैंने अमेज़ोन से eight thousand two hundred forty rupees में ऑर्डर किया है, वो आज मुझे डिलीवर हुआ है। तो अभी हम चलते हैं और इसकी जल्दी जल्दी unboxing करते हैं। तो इस वक्त ये बिल्कुल फर्स्ट बॉक्स है जो मेरे हस्बैंड अभी अनबॉक्स कर रहे हैं और इसके अंदर एक और Inalsa का बॉक्स बाहर आता है और उसके अंदर हमारा airfryer है। तो ये airfryer जो है 6.5 कुकिंग पैन कैपेसिटी का है और जो अंदर की बास्केट है वो 5.5 लीटर की है, जो अच्छी खासी बड़ी है, जिसमें आप आराम से एक पूरा होल चिकन बेक कर सकते हैं। तो अगर इसकी फ़ीचर्स की बात करें तो ये बिल्कुल डिजिटल टच कंट्रोल के साथ है, डिजिटल डिस्प्ले है इसमें, Variable Temperature Control है जो हम अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं और इसमें ऑटो रिमाइंडर भी है, शेक रिमाइंडर कि आप बीच में एक बार चला लिए। 1650 वॉट का है। यहाँ पे हम इसकी बास्केट चेक कर रहे हैं। यहाँ पे एक छोटा सा बटन है जिसको हम प्लग को उठा के अब जब हम पुश करते हैं तो ये बास्केट बाहर जा जाती है, जिससे हम इसको वॉश कर ले और ये कर लें। जब हम अच्छे से सेटिस्फाइड हो लिए, हमने अच्छे से अपने प्रोडक्ट को यूज़ कर मतलब अच्छे से देख लिया जब उसको, तो अब हम इसको यूज़ करके एक बार देखेंगे कि ये किस तरह से काम करता है। बिल्कुल नया है हमारे लिए ये। तो अभी मैंने यहाँ पे रेडीमेड आईटीसी के फ्रेंच फ्राइज़ लिए, बहुत थोड़े से, मैं बस ट्राई करके देखना चाह रही थी और इसमें बहुत मिनिमम मैंने ऑयल डाल के हल्का सा टॉस कर दिया सो that एक अच्छा सा क्रंच आ जाए। तो ये फ़र्स्ट टाइम था मेरा, तो मुझे इतना नहीं पता था कि मैंने इसको फ्राइज़ वाले बटन दबा के ही इसको प्री हीट किया। अगली बार से मैं 200 पे नॉर्मल कर दूँगी तो वो बीप करके हमें बता देगा इट्स डन। तो बेसिकली मैंने पाँच मिनट, अठारह मिनट का टाइम था, पाँच मिनट में मैंने उसको प्री हीट करके फिर मैंने अपने ऑयल टॉस्ड फ्राइज़ इसके अंदर ऐड करे और इसको वापस से मैंने स्टार्टिंग से फिर से ऑन किया फ्राइज़ का 200 बटन दबा के, विच इज़ फॉर 18 मिनट्स। और मैंने बहुत टेन टू ट्वेल्व मिनट्स में मैंने इसको वापस से खोल लिया क्योंकि मेरा फ्राइज़ इतना था नहीं कि बहुत थोड़ा सा कर रही थी। तो यहाँ पे आप एंड रिज़ल्ट देख सकते हैं, इतने अमेजिंग, बिल्कुल मैकडोनल्ड्स वाले फ्राइज़ की तरह ये ज़बरदस्त हुए हुए थे बिना ऑयल के, which is the best part. तो मुझे अभी तो बहुत अच्छा लग रहा है, मैं और भी इसको इस्तेमाल करूँगी और उसके बाद अपना रिव्यू और अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। इनफैक्ट अगर मुझे अच्छा लगा तो मैं आपको बताऊँगी कि इसको किस तरह से हैंडल करते हैं। आप देख सकते हैं कितनी crispyfries होके निकले हैं। तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा। I hope आपको मेरा ये रिव्यू अच्छा लगा और मेरी वीडियोस अगर आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए। Thank you, that's all, thank you so much.